अगर नेचुरल तरीके से अपने घर को सजाना हो ना तो प्लांट से बेहतर जो है वो कोई ऑप्शन नहीं है। तो मैंने भी अपने घर के इस कोने को जो कि मेरी stairs है यहाँ पे तो मैंने क्या किया है, प्लांट से इनको सजा रखा है। एक्चुअली यहाँ पे बहुत अच्छी जो वो ब्राइट लाइट पड़ती है क्योंकि सामने बहुत बड़ी विंडो है तो सारे प्लांट जो वो हेल्दी हैं, काफ़ी अच्छी लाइट मिलती है इनको। एरेशन भी यहाँ पे अच्छा है तो सारे प्लांट जो वो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। तो आज हम आ, मैं जो है वो इन्हीं प्लांट्स के बारे में आपको बताऊंगी कि मैंने अपने stairs पे कौन कौन से प्लांट लगा रखे हैं जो कि बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं और इससे stairs का लुक भी जो है वो बहुत अच्छा लगता है और एक पॉजिटिव वाइब्रेशन सी आती है सारे प्लांट्स को देख के। तो चलिए मैं बताती हूँ कि मैंने अपनी stairs पे कौन कौन से प्लांट लगा रखे हैं। सबसे पहले नंबर पे लगा रखा है मैंने स्नेक प्लांट, जो कि स्नेक प्लांट की डवार्फ वाली वैरायटी है। लो लाइट कंडीशन में चलने वाला इससे बेस्ट प्लांट जो है वो कोई नहीं हो सकता। नंबर दो पे लगा रखा है पेपरोमिया। ये पेपरोमिया की जो है वो वेरीगेटेड वाली वैरायटी है। मेरे पास ग्रीन भी है, वो मैंने दूसरी तरफ लगा रखी है। तीसरे नंबर पे लगा रखा है जीजी प्लांट, जिसे कि जेट प्लांट भी कहा जाता है। इस ये भी लो लाइट कंडीशन में बहुत अच्छे से लग जाता है। नेक्स्ट है ये स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट की ये लॉन्ग वाली वैरायटी है। नेक्स्ट है ये ड्रेसिना का ही एक वैरायटी है और बहुत अच्छे से ग्रो करती है लो लाइट कंडीशन में। नेक्स्ट है ये एग्लोनिमा का प्लांट, जिसे कि स्नो वाइट भी कहा जाता है। नेक्स्ट लगा रखा है मैंने नॉर्मल जो हमारे हर घर में होता है वो है मनी प्लांट। लेफ्ट और राइट साइड दोनों तरफ ही मैंने इसको लगा रखा है मनी प्लांट को। और नेक्स्ट जो है मैंने लगा रखा है प्लांट जो है वो अरेलिया का। ये अरेलिया की डवार्फ वाली वैरायटी है, ये देखिए छोटे से पॉट में, फाइव इंच के पॉट में लगा रखा है। ये भी स्नेक प्लांट है, कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है, आप देख सकते हैं एक छोटे से पॉट में। एक्चुअली क्या है कि पूरे घर में जो है ना बहुत अच्छी रोशनी पड़ती है। आप देख सकते हैं विंडो जो है वो बहुत बड़ी है, डोर है सामने, तो वहाँ से लाइट अच्छी आती है, ऊपर से भी लाइट बहुत अच्छी आती है। तो जितनी इनको ज़रूरत है ना उतनी इनको लाइट भी मिलती है और एरिएशन भी अच्छा मिलता है। ये लगा रखा है मैंने टेबल टॉप कामनी का प्लांट। ये अगेन जो वो ड्रेसिना की ही एक वैरायटी है, इसे लकी बैम्बू प्लांट भी कहा जाता है। ये बहुत अच्छे से जो वो मिट्टी में ग्रो कर रहा है, पानी में भी अच्छे से कर जाता है। फिर से मनी प्लांट लगा रखा है, इसको मैंने लगा रखा है सेरामिक पॉट में, ये भी बहुत अच्छे से जो वो ग्रो कर रहा है। नेक्स्ट है ये पोथोस का प्लांट, इसको भी मैंने सेरामिक पॉट में लगा रखा है और देखिए ये कितनी अच्छी ग्रोथ कर रहा है, क्योंकि लाइट और एरेशन प्रॉपर मिलता है तो इनकी ग्रोथ जो है वो बहुत अच्छी हो रही है। नेक्स्ट प्लांट जो लगा रखा है ये लिपस्टिक पाम का प्लांट है, इसको भी मैंने सेरामिक पॉट में लगा रखा है और देखिए कितना अच्छा ग्रो कर रहा है। नेक्स्ट प्लांट है ये क्रोटोन का प्लांट, ये मैंने एक प्लास्टिक के पॉट में लगा रखा, लेकिन उसमें भी ये बहुत हेल्दी प्लांट है और आप देख सकते हैं कितना ग्रीन और कितना जो वो शाइनिंग लग रहा है। नेक्स्ट प्लांट है ये ड्रेसिना का ही एक वैरायटी है, इसको ड्रेसिना सर्कुलोसा कहा जाता है। थोड़ा स्लो ग्रोइंग प्लांट है लेकिन बहुत अच्छा लगता है, इसकी वेरीगेटेड पत्तियां जो है वो बहुत सुंदर लगती हैं।
नेक्स्ट प्लांट है, ये मेरा सबसे फेवरेट प्लांट है, ये है लकी बैम्बू का प्लांट, जो कि हाइट में कम से कम नौ फीट की ऊंचाई हो गई है इसकी और बहुत खूबसूरत लगता है। ये देखिए यहाँ से कितनी अच्छी लाइट पड़ती है। नेक्स्ट प्लांट जो है वो अम्ब्रेला पाम का प्लांट है, ये भी बहुत अच्छे से यहाँ पे अच्छे से चला हुआ है, कितनी अच्छी जो है इसकी ग्रोथ हो रही है। तो क्या है कि पौधों को अगर प्रॉपर लाइट और एरेशन मिलता रहे ना तो पौधे जो है वो बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। तो ऐसी जगह में अगर आप अंदर कहीं रख रहे हैं तो ऐसी जगह में प्लेस करना है जहाँ पे बहुत अच्छी लाइट आती है, बहुत अच्छा जो है वो पौधों को एरेशन मिलता हो। तो ये थी मेरी कुछ प्लांट्स की कलेक्शन जो कि मैंने अपने stairs पे रखे हुए हैं और बहुत अच्छी ग्रोथ भी कर रहे हैं, बहुत अच्छे भी लगते हैं, देखने में सुंदर लगते हैं। तो आप भी अपनी stairs को कुछ इस तरह से सजा सकते हैं। बस ध्यान इस बात का रखना है कि वहाँ पे एरिएशन और लाइट जो है वो प्रॉपर मिलती हो, नहीं तो पौधे जो है वो ग्रो नहीं करेंगे, आपके पौधे मर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और video में किसी और टॉपिक के साथ। तो खूब सारे पेड़ पौधे लगाइए, हमेशा खुश रहिए, अपने आसपास के वातावरण को साफ रखिए। Happy gardening.